हेलो एवरीवन, मैं हूँ Rekha. Welcome to the food library. आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी खस्ता प्याज की कचौरी। राजस्थान की फेमस प्याज की कचौरी है ये। ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ। इसका टेक्सचर वही है जो हम बाज़ार से हलवाई की दुकान से ख़रीद कर लाते हैं। इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा है, या यूँ कहें कि हलवाई की दुकान से जो लाते हैं ना, उससे भी अच्छा है। तो आज मैं आपको सारे सीक्रेट्स के साथ इसे बहुत ही इजी तरीके से बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने दो कप मैदा लिया है, एक चम्मच अजवाइन लेंगे, हाथों से इसे क्रश करके फिर डालेंगे। इससे इसकी खुशबू और टेस्ट दोनों ही बहुत ही अच्छे आते हैं। अब हम डालेंगे इसमें दो टेबलस्पून ऑयल। ये मैंने बड़ी चम्मच ली है, इससे ज़्यादा आप ऑयल मत डालिएगा। एक टेबलस्पून नमक लिया है। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। मैंने यहाँ पर विस्कर का यूज़ किया है, आप हाथों से भी मिला सकते हैं। हाथों को मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। अब हम इसे एक सॉफ्ट डो लगाएंगे पानी की सहायता से। थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और जैसे रोटी का जो हम आटा गूंदते हैं उसी तरीके से हमने आटा गूंदना है इसका। ये देखिए, सॉफ्ट आटा लगकर तैयार हो चुका है। अब जो मेन इंग्रेडिएंट्स इस कचौरी के लिए हैं वो है साबुत धनिया और एक चम्मच सौंफ। इन दोनों के बिना ये कचौरी बनना मुश्किल है। इसका वही जो राजस्थानी टेस्ट है, जोधपुरी टेस्ट, वो नहीं आएगा। इसे मैंने दरदरा सा पीस लिया है। आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं। मैंने इसे दरदरा सा पीस लिया है। ये देखिए, मैंने इसे दरदरा पीस लिया है। इससे ज़्यादा पतला आप बिल्कुल मत कीजिएगा इसे। अब हम लेंगे एक पैन। पैन में डालेंगे दो बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल मैंने यहाँ पर रिफाइंड यूज़ किया है, आप चाहें तो सरसों का तेल भी ले सकते हैं। अब हम डालेंगे इसमें सौंफ और धनिया का पाउडर जो हमने अभी बनाया था। इस वक्त हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो रखना है। अगर हम तेज़ रखेंगे तो मसाले जल जाएंगे। दो बड़े प्याज मैंने मोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। ज़्यादा बारीक आप प्याज को मत काटिएगा। अच्छे से इसे भुनेंगे दो मिनट के लिए, जब तक कि ये सॉफ्ट नहीं हो जाते। अब हम डालेंगे इसमें एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। इससे इसकी खुशबू और टेस्ट दोनों ही बहुत ही अच्छे आएंगे, तो इसे स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। अच्छे से इसे मिलाएंगे। इस वक्त हमें गैस बिल्कुल स्लो रखना है।
प्याज जब तक ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाते तब तक हमें इसे भूनना है। अब हम डालेंगे इसमें एक चम्मच बेसन। बेसन से इसकी बाइंडिंग काफ़ी अच्छे और आसान तरीके से हो जाएगी। जब हम फिलिंग के बाइंड करेंगे फिलिंग को तो फिर ये अच्छे से हो जाएगी, बिखरेगा नहीं। और वैसे तो हमने इसमें बेसन डाला है, पर फिर भी हम इसमें एक बड़ा आलू उबला हुआ डालेंगे। इसे मैंने पहले ही उबाल लिया था और इसे मैश भी कर लिया था। एक आलू आप इसमें ज़रूर डालें। एक चम्मच डालनी है हमें लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया, एक चम्मच अमचूर पाउडर और आधा टीस्पून नमक, क्योंकि नमक हमने डो में भी लगाया है तो आप थोड़ा ही नमक डालिएगा। अच्छे से इसे मिलाएंगे दो मिनट तक। फीलिंग अच्छे से बन चुकी है। इसे हम ठंडा करेंगे थोड़ी देर के लिए। ठंडा करने के बाद में आप इसकी छोटी-छोटी नींबू जो छोटा होता है उसके आकार की बॉल बनाएंगे। ये देखिए, इस तरह की बॉल बनानी है आपको। सारी बॉल हमने बनाकर तैयार कर ली है। ठंडा होने के बाद ही इसे बॉल बनाइएगा इसकी। आटा सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसकी छोटे-छोटे लोई बनाकर तैयार करेंगे। इसका लोई इस तरह से होनी चाहिए कि एक चपाती जो हम बनाते हैं उस आकार की इसकी लोई होनी चाहिए। अगर आप चाहें तो बड़ी भी बना सकते हैं। वैसे तो जोधपुरी कचौरी जो होती है वो काफ़ी बड़ी-बड़ी होती है, पर मैंने यहाँ पे छोटी-छोटी कचौरियाँ बनाई है क्योंकि बड़ी कचौरी से बहुत ज़्यादा हो जाती है बड़ी कचौरी, तो इसलिए मैंने छोटी-छोटी ही बनाई है। ज़्यादा खाना पॉसिबल नहीं होता है ना तली हुई चीज़ें, तो मैंने इसमें छोटी-छोटी यूज़ की है। आप बड़ी भी बना सकते हैं। अच्छे से इसका उंगलियों की सहायता से एक, एक कटोरी टाइप बनाएंगे। इस तरह से एक कटोरी बनाइए और उसके अंदर हम अपनी बॉल को रख देंगे। सावधानी से इसे अच्छे से इसको बंद कर दीजिए, फीलिंग ना निकले इस प्रकार से इसे टाइट बंद कीजिए। उंगलियों की सहायता से इसे गोल घुमाते हुए अच्छे से इसकी एक लोई बनाकर तैयार कर लीजिए। ये मैंने लोई बना ली है। मैं हाथों से ही इसके आकार को बढ़ाऊंगी। आप चाहें तो इस वक्त बेलन का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने इस इतना ही आकार रखना है, इसलिए मैंने इसे हाथों से ही बढ़ा लिया है। एक और बनाकर आपको मैं दिखाती हूँ। फिर से मैंने एक कटोरी टाइप बनाई है, उसके अंदर मैंने बॉल रख दी और अब मैं इसे लॉक कर दूंगी।
फ्रेंड्स, कचौरी बनाना बहुत ही आसान है, बस इसमें थोड़ी सी जो ट्रिक्स होती है उनका ध्यान रखना ज़रूरी है। कचौरी बहुत ही टेस्टी बनती है खाने में, पर इसका जो असली टेस्ट होता है वो जोधपुर में जोधपुर का टेस्ट होता है। जोधपुर में जो हलवाई ये कचौरी बनाते हैं वो पूरा वो टेस्ट पूरे इंडिया में कहीं पे भी नहीं मिलता है। तो मैं भी राजस्थान से ही हूँ और आज मैं आपको बहुत ही सीक्रेट सारे उनके साथ मैं आपको राजस्थान की ये जो कचौरी है ये बनाना सिखाऊंगी। अब हम एक कढ़ाई में तेल लेंगे और तेल को बहुत ज़्यादा गरम करना है। गरम कर, करने के बाद में इसे हम काम में लेंगे। ठंडा तेल बिल्कुल नहीं होना चाहिए। एक स्ट्रेनर पे हम अपनी कचौरी का को रखेंगे और इसे 10 सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। इससे ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है इसे। इस वक्त सारी कचौरियों को हम इसी तरीके से 10 सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। बहुत ही गर्म तेल में हमें ये काम करना है। ये जो हलवाइयों का मेन सीक्रेट होता है वो यही होता है कि वो इन्हें 10 सेकंड के लिए पहले फ्राई करते हैं। ये देखिए, जो ये बबल आपको दिख रहे हैं ना कचौरी पे, ये गरम तेल की वजह से आए हैं। जो हलवाइयों के आते हैं ना कचौरी पे, आपने देखे ही होंगे। ये देखिए, इस तरह के बबल जो आते हैं हलवाइयों की कचौरी पे, वो इसी सीक्रेट्स के लिए आते हैं। अब हम सारी कचौरियों को इस तरह से तल के तैयार कर लेंगे और जो हमने गरम ऑयल किया है उसका टेम्परेचर थोड़ा सा लो होने के बाद में उसमें एक एक करके एक बैच कचौरियों का डाल देंगे। इस वक्त गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो होनी चाहिए, इस वक्त हम तेज़ नहीं करेंगे और अच्छे से इन कचौरियों को पकने दीजिए जब तक ये फूल कर अपने आप ऊपर ना आ जाएं। ये देखिए, कचौरियाँ फूलने लगी है। अब मैं इन्हें पलट दूंगी। कचौरियाँ सारी फूल चुकी है हमारी, सारी कचौरियाँ फूल गई है। इन्हें मैंने पलट दिया है। आप देख सकते हैं इसका कलर कैसा आया है और किस तरह से इसके ऊपर बबल्स आए हैं, ये भी आप साफ-साफ देख सकते हैं। एक बार हमें तेज आंच में पकानी है 10 सेकंड के लिए और बाद में हमें स्लो फ्लेम पे इसे 5 मिनट के लिए पकानी है जब तक कि इनका कलर ब्राउन ना हो जाए। बस यही सीक्रेट है हलवाइयों का। हम सोचते हैं कि वो पता नहीं क्या डालते हैं, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। ये देखिए बनकर तैयार हो चुकी है सारी। ये देखिए, आप देख सकते हैं इसमें कितने अच्छे बबल्स आए हैं और कितनी खस्ता बनी है ये।
आप जब मर्जी इसे घर पर बना सकते हैं। पंद्रह मिनट में ये कचौरी बनकर तैयार हो जाती है। जब तक आप हलवाई की दुकान पे जाएंगे उससे पहले ये कचौरियाँ बनकर तैयार हो जाएगी। देखिए कितनी खस्ता बनी है ये, टेक्सचर इसका कितना अच्छा आया है और टेस्टी तो इतनी है कि मैं बता नहीं सकती आपको। ये तो आप जब जानेंगे जब आप इसे बनाएंगे और मुझे कमेंट करके बताएंगे कि ये कचौरी कैसी लगी। तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय।